आगे बढ़ते हैं उस संकट की जो हमारे चारो ओर है और हमारे भविश्च जो है उसका शिकार होता जा रहा है ये नशिली दवाओ का यानि की ड्रग्स का संकट है आए दिन हमारे युवा इसकी चपेट में आकर अपनी सेहत, अपनी माली हालत और अपना भविश्च जो है वो दाओं पर लगा रहा हैं बरबाद कर रहा है इन नशिली दवाओ के पीछे एक पूरा अंतराश्टिय रैकेट जो है वो काम करता है जिसके तार भारत भर में पूरे तरीके से फैले हुए और ये जाल हमारे शहरों, गाओं, स्कूलों, कॉलेजों और अन्य जगाहों पर बिलकुल बेतरतीब तरीके से फैला हुआ है नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो इस सिलसिले में आए दिन कारवाई करता रहा है जिस तरीके को नेटवर्क है उसका भांडा फोड भी किया है, आरूपयों गरिफ्तार भी किया है LSD यानि की पार्टी ट्रग्स युबाओ की बढ़ती जो बड़ी तेजी से उन्हें अपना शिकार बना रही है और उन्हें इसकी लट लग रही है और भारत इसका केंडर बनता जा रहा है हमारे सहयोगी मुकेश सिंग सेंगर की पहले ये रिपोर्ट देखिए और फिर इस पे आगे देशा करें ये टिकट नशीले हैं, इनके आदे हिस्से में पार्टी ड्रग LSD का पेस्ट है पाँच टिकटों पर 0.1 ग्राम LSD जिसे एक ब्लॉट कहते हैं ऐसे तकरीबन 15,000 ब्लॉट NCB ने बरामत किये हैं NCB ने LSD की अब तक की सबसे बड़ी ए मात्रा दिल्ली NCR समेट कुछ और शेहरों से बरामत की है इस ऑपरिशन में दो केसे में छे लोगों को गिरफतार किया है और लगभग 15,000 LSD ब्लॉट समेट अने ड्रग्स बरामत किये हैं टार्गेट्स को ये लोग सोशल मीडिया साइट पे लुभाते थे और वहां से इनका परिचे होता था और वहां सोशल मीडिया साइट के थूरू लेते थे और फॉरेन में डाक वेब के माद्यम से और क्रिप्टो करेंसी के माद्यम से ड्रग्स मगाते थे एनसीबी के मताबिक सोशल मीडिया पर पेट्रॉलिंग के दोरान उन्हें इस सिंडिकेट का पता चला इसके बाद नौइडा, दिल्ली, जैपूर, महरास्ट, तमिलनाडू और केरल में छापे मारी कर कुल छे लोग पकड़े गए जैपूर से पकड़ा गया शक्स इस सिंडिकेट का मास्टर माइंड है LSD आजकल युवाओं में बहुत लोगप्री है लेकिन ये बहुत खतरनाग भी है 2013 में दिल्ली के कालकाजी इलाके में LSD के ओवा डोज के चलते एक लड़के की मौत हो गई थी NCB के मताबिक भारत LSD का हब बनता जा रहा है आम तोर पे जो हमारे देखने में आया है पोलेंड, निदरलेंड इस तरह है कि यूरोपेन कंट्रीज में मैनुफेक्शर जादा हो रहा है और वहाँ से धीरे-धीरे इंडिया में आ रहा है और इंडिया एक कंदम्चन हब बनता जा रहा है एंसीबी ने सबसे पहले नौइडा की एक यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले एक छात्र को पकड़ा था वो विकर एफ से LSD ले रहा था एंसीबी के मताबिक सभी आरोपी बेहत पढ़े लिखे हैं और जो आरोपी जैपूर्ट से पकड़ा गया है वो एक MNC में काम करता है देश के बाहर से आ रही पार्टी ड्रग यानि की LSD को डिटेक्ट करना और इसके सिंडिकेट को पकड़ना बेहत मुश्किल काम है लेकिन पिछले दो दसकों में NCB ने अब तक की LSD की सबसे बड़ी खेप पकड़ी है अभी इस मामले में इसके एक और ड्रग कार्टेल की जाँजारी है और हो सकता है कि अगले कुछ दिनों में फिर से भारी मातरा में LSD बरामद हो और कई आरोपी गरतार हो नई दिल्ली से क्यारा में प्रेम सिंग के साथ मुकेश सिंसेंगर NDTV इंडिया अब नशिली दबाओ का जो कारोबार है किस तरीके से सीमा पार कर भारत में आता है इसके कई उधारन सामने आचुके हैं आए दिन आते रहते हैं 12 माई को नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने हिंद महासागर में एक ऐसे मदर्शिप को पकड़ा जिसमें करीब 25,000 करोड रुपे की कीमत की धाई हजार किलोग्राम हाई प्यूरिटी मैथामाइटिप्रीन थी मौरिशिप के जो बड़े जहाज होते हैं वो इस तरीके से प्रतिबंदित नशीली दबाव को लेकर देशोप में दूसरी देश हैं वहाँ पर लेकर आते हैं और बीच समुंदर से ही छोटी नाव और जहाजों से इस ड्रग्स को शिफ्ट कर दिया जाता है इसके बाद इन्हें छोटी नाव को जो है तटिये इलाकों में लेकर आया जाता है NCB ने ऑपरेशन समुदर गुप्त के तहट ये जबरदस बड़ी जब्ती की थी ये ड्रग्स अफगानिस्तान से आई थी और उनकी तसकरी कुछ बड़े पाकिस्तानी तसकर कर रहे थे समुदर या समुदर जो तटिये इलाके हैं वहाँ पर ड्रग्स की बरामतगी करने के लिए कई मामले सामने आया है इसके अलावा भारत में पडोसी देश खासकर पाकिस्तान से लगी सीमा होने के कारण ड्रग्स का जो धडलने से तसकरी करने की साज़िश है वो चलती रहती है कभी द्रोन के जरिये, कभी सुरंग के जरिये और हमें इसे रोकने के लिए हमेशा मुस्ताइद रहना पड़ता है बीतर शनिवार तीन जून को पंजाब पुलीस ने नशिली दवाओ की एक तसकरी करने वाले दो स्मंगलर्स को गिरिफतार किया उनके पास 9 किलोग्राम से ज्यादा हिरोईन बरामत हुई पंजाब में जो जलालाबाद इलाका है यहां से एक रिफतारिया हुई आपको पता ही है पंजाब में ड्रग से समस्या कितनी विकट है शनिवार को अमरित सर के बाहरी इलाकों में पाकिस्तान से आए द्रोन को गिराया गया इससे हिरोईन लदी हुई थी बिएसेफ और पंजाब पुलीस ने इस सायुक्त ऑपरेशन को अंजाम दिया एक द्रोन की आवाज आने के बाद जब जान शुरू हुई तो सुरक्षा बलो ने उसको एक खेट में नशीली दवाओ के यानि की हिरोईन के पांच पैकिट पड़े मिले बिएसेफ की प्रेस रिलीज में बताया गया कि पाकिस्तान की और से नशीली दवाओ की तो तसकरी है वो ऐसे ही करने की कोशिशे की जा रहे हैं जिसको वो नाकाम करने की पूरी कोशिश कर रहे है इससे पहले 27 माई की रात को बिएसेफ ने अमरिटसर के धनोई गाउं में पाकिस्तान की और से आ रहे हैं एक द्रोन को मार गिराया था इसके बाद एक स्मगलर की नशीली दवाओ की खेप के साथ उसे गिरफतार भी किया गया उसमगलर के पास से 2 करोड रुपए की 3.5 किलोग्राम नशीली दवाई जो हैं वो मिली इससे पहले रविवार को 21 माई को बिएसेफ ने अमरिटसर में ही रात के और नशीली दवाओ की दो खेप पकड़ी और एक द्रोन को मार गिराया 28 माई को बिएसफ ने गुजरात के कच जिली में तट से लगे हुए दो दीपो के बे ड्रग्स से जुरे 5 पैकेट बरामत किये इसके साथ गुजरात में एप्रिल में 28 माई तक ड्रग्स के ऐसे 41 पैकेट जो है वो अब तक पकड़े जा चुके दुनिया में हेरोईन और कोकेन के उत्पादन और प्रोसेसिंग की तीन मुख्य सेंटर है ये एक गोल्ड ट्राइंगल के नाम से जाने जाते हैं जिसमें मैनमार, थाइलेंड और लाउस आते हैं गोल्डन जो क्रिसेंट है जिसमें अफगानिस्तान, इरान और पाकिस्तान आते हैं और तीसरा दक्षन अमेरिका भारत खासतोर पर पंजाब गोल्डन क्रिसेंट के रूट पर पड़ता है संचार के नए तरीके और कनेक्टिविटी बढ़ने से ड्रक्स मगलरों के लिए अंतराश्ट्रे सीमाओं के आरपा ड्रक्स पहुंचाना थोड़ा असान हो गया है इसमें मिलने वाले जो पैसा है वो नार्को जो टेरिरिजम है उसको बढ़ावा देने के लिए इस्तमाल किया जाता है जो दुनिया भर में शांती और विकास के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती है ड्रक्स की जो समस्या है इस पर हाली में इंडियन काउंसल ओफ सोशल साइंसिस रिसर्च यानि की आई सी एसेस आर की ओर से एक अध्यान कराया गया जिसका जो शीशक था वो था डाइनेमिक्स ओफ ड्रग एडिक्शन और अब्यूजिट इंडिया यानि की भारत में ड्रक्स की लट और दुर्यूपयोग के पहलू अमरित सर्की गुरुनानक देव उनिवर्स्टी के पंजाब स्कूल ओफ एकोनोमिक्स के प्रोफेसर और हमारे साथ इस वार डॉक्टर रंजीत सिंग्ग चुमन सेंटर पॉर रिसर्च इन कारल और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर गुरिंदर इस वक्त हमारे साथ जुर रहे हैं और डॉक्टर जितिंदर सिंग द्वारा इस अधियन का को किया गया है इस शोध में ये बात सामने आई है कि राजनेतिक नेताओं के संड्रक्षन में ड्रक्स्मगलिंग का जो धंदा है वो फॉल फूल रहा है और कुछ ने जो में कराया गया इस अध्यन का मकसद ड्रक्स एडिक्शन और सामाजिक तौर पर इसका क्या असर हो रहा है राजनेतिक आठिक तौर के जो पहलू है उसकी परताल करने का था इस अध्यन के मताबिक नशे के करीब 50 प्रतिशत आदी लोग ये मानते हैं कि उनका स्वास्त स से जुड़ी कई समस्या है जैसे कि AIDS, depression, hypertension ये सारी जो समस्या हैं वो ड्रक्स की वज़ा से ही हो रही है है हल्यूसिनेशन भी इसमें है 13 प्रतिशत परिवारों का मानना है कि अपने सदस्यों की ड्रक्स की आदितों की वज़ा से उनकी सामाजिक छवी जो है वो खराब और खुद ड्रक्स खरीदने बेचने के धंदे में लग जाते हैं। खर्च करते हैं बाकी 18 प्रतिशत ड्रक्स एडिक्स रोज 2,000 रुपए से ज्यादा पैसा इस आदत पर खर्च करते हैं 60 प्रतिशत से ज्यादा नशे के आदी औसतन 20,000 रुपए से ज्यादा जो है वो इलाज पर खर्च करते हैं 35 प्रतिशत लोग अपने इलाज पर 20,000 से लेकर 1,00,000 रुपे तक का कर्ज जो है वो ले चुके है अध्यान में 88 प्रतिशत लोगों ने ये भी कहा कि सरकार इस मुद्दे से निपटने की जो शम्ता है वो रखती है लेकिन 65 प्रतिशत लोगों का मानना है कि ड्रग से निपटने के लिए सरकार के प्रदर्शन से वो खुछ नहीं है 91 प्रतिशत लोग पुलिस की भूमिका पर संधे जताते हैं उनके मुताबिक भयानक भरष्टाचार और राजनेटिक दबाव की वज़ा से पुलिस ड्रग से जुड़े मामलों में गंभीर कारवाई नहीं करती है ड्रग की सप्लाइचेन को काटना हो या फिर ड्रग की मांग को खत्म करना ड्रग के आदी लोगों को नशे की लज से छुड़वाना नए लोगों को खासकर जुबाओ को ड्रग से बचा कर रखना ये बहुत बड़ी एक चुनोती के तौर पर सामने है इस शोध में शामिल डॉक्टर रंजीत सिंग चुमन इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं डॉक्साब मैं सबसे पहले आपका स्वागत करना चाहता हूँ और आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि इतनी व्रिस्तृत ये रिपोर्ट है इसमें सबसे चौकाने वाली बात या ये मैं कहूँ कि चौकाने वाली बात नहीं है शुक्रिया जी मेरे को जहां जोडने का मैं बताना चाहता हूँ कि मेरा नाम प्रफेसर अंजीत सिंग गुमन है और इस वक्त मैं गुरुनानक देव युनिवस्टी में प्रफेसर अफेमिनेस हूँ एकनामिक्स में जी और जब ये स्टडी की थी तब सेंटर फार सर्च रूरल एंड इंडर्स्टियल डुविल्मेंट क्रेड में था आपने जैसे बताया मेरे सही जोगी डक्टर गुरिंदर कौर और डक्टर जेतिंदर सिंग थे अईसस और की स्पॉंसेंट स्टडी थी जी अब जो आपका सवाल है वो बहुत ऐहम है और आपने जैसले बताया कि इसके अंदरूनी सरोत भी है वारी सरोत भी है यह से गोल्डन क्रेसिंट का नाम आपने लिया है वो पाकस्तान, एरान, पकस्तान, एफगानस्तान और एरान यहां से आता है पंचाब जो है transit route बनता है और इससे बाकिष वर परांतों को भी जाता है वार भी जाता है पॉर रिखेर और जो आपने सवाल रेज capacity है कि क्यिक हमारी study में बहुत clear जी आया है कि इतने बड़े पैमाने पर जे drug का जो यो दंदा है या drug का रेकोट है ये यह पुलिस, पॉलिटीशन और बड़े स्मगलर के गट जोड के बिना नहीं चल सकता, लेकन जब मैं कहता हूं कि पुलिस और पॉलिटीशन तो इसमें यह मत समझना कि सभी पुलिस वाले इसमें शामल हैं, कुछ गिने चुने पुलिस वाले इसमें हैं, कुछ गिने चुने इसमें politician भी है और जब ये politician अकेला पंजाब में नहीं और प्रांतों में में जब ये election नशे का प्रयोग करते हैं वोट लेने के लिए तब उनका जो दैटिव है जो नशे खतम करने का वो खतम हो जाता है उनकी जो सभी है वो खराब हो जाती है प्राफिसर गुवन मैं आपसे भी समझना चाहता हूँ कि किस तरह की ड्रग्स का चलन जो है वो युवाओं में जादा होता है क्योंकि हमने अभी एक रिपोर्ट देख रहे थे जिसमें LSD के बारी बड़ी खेप को पकड़ा गया ये जो पार्टी ड्रग्स इनको कहा जाता ह है सर ये क्या ड्रग्स होती है और ये क्या जादा चलन होता है युवाओं में इसका देखिए हमारे जो स्टडी में हमें मिला है वो मांचों स्टेटों में दस किसम की जो ड्रग्स हैं वो ज्यादा तर पर चलते हैं वैसे हमने 28 ड्रग्स का भी हमारे पास लिस्ट है लेकि मेरी जो ना गांजा अगयरा और उसमें बूफर नौर्फाइन उसमें कोडीन है हसीस है कोकेन है और कैनन वीज है यह कुछ तो ज्यादा तर ओपियम बेस्ट है कुछ नैचरल जो प्लांट्स है उससे आती है और कुछ सिंथेटिक है यह सभी बलाकर जो जलती है और मैं अगर आपको बताओं कि किस स्टेट में ज्यादा है तो पंजाब येंड के में हैरोइन ज्यादा है और बाकी स्टेटों में पॉपी हस्क और दूसरे जो है इसका मतलब ये निक पंजाब में बाकी जाएं येंड के में बाकी नहीं है लेकिन वो हैरोइन और जो ज्यादातर है प आपकी study को बाहर निकाला वैसे सरकारे भी आपकी study को उतनी seriously लेंगे और उस पर action होता दिखना चाहिए क्योंकि हर चुनावी मुद्दा तो ये जैसे प्रोफेसर गुमन भी कहा रहे थे कि ये बन जाता है लेकिन उसके बाद इस पर एक concrete action जो है वो होता दिखाई नहीं पड़ता है